Janjwar के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।
साथियों, जंजवार में एक बार फिर से आपका स्वागत है और हम आज एक बार फिर से अपने पर्यावरण के मुद्दे पर, पॉल्यूशन के मुद्दे पर लौट रहे हैं। आज जिस जगह पर मैं बैठा हूँ ये पर्यावरण के लिहाज से स्वर्ग है और जो लोग इस कार्यक्रम को अभी दिल्ली, gaziabad या महानगरों में देख रहे हैं उत्तर भारत के, उनके लिए थोड़ी ईर्ष्या का विषय हो सकता है। मेरे पीछे आप देखिए, स्काईलाइन जो है, आस, आसमान जो है वो कितना साफ दिखाई देता है, कितना नीला दिखाई देता है। मेरे पीछे घना जंगल है जहाँ पर बांज के, देवदार के, चीड़ के और तमाम जो हैं अलग-अलग तरह के पेड़ हैं और एक बहुत ही डाइवर्स फॉरेस्ट जिसे कहते हैं, जिसमें विभिन्न प्रजातियां मौजूद हैं, जंगली जानवर हैं, वो यहाँ पर है। और यहाँ से हम आपको ये कहना चाहते हैं कि सबसे बड़ी नेमत जो है वो सेहत है और सेहत को पाने के लिए आपके पास जब तक साफ़ पानी और साफ़ हवा नहीं होगी, आप कितनी भी तरक्की कर लें, आप जो है उसे सही मायनों में प्रगति नहीं कह पाएंगे, क्योंकि वो आपको बार-बार अस्पताल खींचते रहेगी। अब हम बात करते हैं अपने आज के मुद्दे पर। अब आप देखिए, पिछले दिनों दो खबरें जो हैं वो प्रमुखता से छाई रही। पहली तो खबर थी कि कश्मीर में कुछ यूरोपियन डेलीगेशन जो आया, यूरोपियन पार्लियामेंट के सांसदों का, उन्होंने दौरा किया और कहा कश्मीर में हालात बिल्कुल ठीक-ठाक हैं, जिसको लेकर काफ़ी विवाद भी हुआ और अलग-अलग तरीके की आवाज़ें उठी। लेकिन दूसरी तरफ एक ही आवाज़ एक तरीके की उठ रही है मोटे तौर पर, और वो है दिल्ली और gaziabad और आसपास के पोल्यूशन को लेकर। खासतौर से हम gaziabad की बात कर रहे हैं। उसका अंतर आपको साफ तौर पर अभी समझ में आ जाएगा। मैं दो तीन बातें कहूँगा। पहला ये कि सरकार कश्मीर की स्थिति को साफ सुथरा दिखाने के लिए हर तरीके के जो है प्रयास कर रही है और विदेशी सांसदों का वहाँ आना भी एक तरह से यही दिखाने की कोशिश है कि कश्मीर, कश्मीर में सब कुछ ठीक ठाक है। सरकार 370 को जो, जो सरकार ने जो, आ, जो स्पेशल स्टेटस ख़त्म किया कश्मीर का, ये कहा कि आतंकवाद हटाने के लिए कश्मीर का भारत से ठीक मायनों में एकीकरण करने के लिए ज़रूरी है, लेकिन ये लीपापोती काम नहीं कर पा रही है सरकार की और बार-बार जो है मुश्किलें उसकी सामने आ रही हैं। तीन महीना होने जा रहा है और कश्मीर में लगातार एक तरह से नाकेबंदी है और वहाँ पर लोगों पर पाबंदियाँ लगी हुई हैं, पूरी तरह से वहाँ हालात सामान्य नहीं हुए हैं। दूसरी ओर आप प्रदूषण को देखिए, इसमें सरकार की लीपापोती किसी भी तरह से काम नहीं कर रही है। अगर वहाँ नहीं कर रही तो यहाँ तो काम करने का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि जो AQ I index, index हैं, एयर क्वालिटी इंडेक्स हैं, वो साफ तौर पर दिल्ली और gaziabad के दिखा रहे हैं कि जितना खतरा कश्मीर में आतंकवाद से है, जैसा कि सरकार हमें बता रही है, उससे ज़्यादा खतरा आपके लिए और आपकी पीढ़ी के लिए यहाँ आपके घरों में है। अब देखिए, दिल्ली और gaziabad के एयर क्वालिटी इंडेक्स जो हैं, gaziabad तो 500 से भी ऊपर है कई कई पॉकेट्स में, और दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर जो है वो ट्रेंड कर रहा है सोशल media पर भी वो।
और दिल्ली की स्थिति अगर आप देखेंगे तो वहाँ भी एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है पीएम टेन और पीएम टू पॉइंट फाइव उनकी हालत अच्छी नहीं है। एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है लगातार खराब होता गया है। दिवाली के वक्त जो है जब खूब सारी आतिशबाजी हुई उसके बाद से स्थिति और बिगड़ी है और अभी भी जो वातावरण मौसम की स्थितियाँ हैं उसको देखते हुए प्रदूषण छट नहीं रहा है, प्रदूषण बढ़ता ही जा रहा है। अब हम यहाँ दो तीन सवाल उठाना चाहते हैं। पहला ये कि सरकार जो है वो कब इसको प्राथमिकता बनाएगी, क्योंकि इमरजेंट सिचुएशन जो है, आपातकाल स्थिति अभी तक घोषित क्यों नहीं की गई, तुरंत घोषित क्यों नहीं की गई, जबकि लोग कह रहे हैं कि उनके सर घूम रहे हैं, उन्हें उल्टी आ रही है, उनकी आंखें जल रही हैं। gaziabad की स्थिति को आप देखिए, यहाँ वसुंधरा, वैशाली, इंदिरापुरम, हर जगह जो हमेशा ही खराब स्थिति रहती है, पर अभी की स्थिति अगर आप जाएंगे किसी भी वेबसाइट में चेक करेंगे जाके जो एयर क्वालिटी पर नज़र रखती है, तो आपको पता चल जाएगा कि हालात क्या हैं। दूसरी ओर हम आपको ये बताना चाह रहे हैं कि आप इन तस्वीरों का अंतर देखिए। जो तस्वीरें यहाँ से मैं पहाड़ से आपको रानीखेत के इस इलाके से दिखा रहा हूँ, जहाँ मेरे पीछे जंगल है और आसमान है, इन तस्वीरों की तुलना कीजिए gaziabad से। वहाँ क्या प्रशासन सोया रहता है? वहाँ दिन रात कूड़ा जलाया जा रहा है।
अभी सुप्रीम कोर्ट की मॉनिटरिंग कमेटी ने।
तीन राज्यों के लिए कहा है, हरियाणा के लिए, राजस्थान के लिए और आ, उसके साथ उत्तर प्रदेश के लिए, कि यहाँ पर के स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड्स को इस बात के आदेश दिए जाएं कि वो वेस्ट को जो जलाना है, हजारों टन वेस्ट, उन्होंने बाकायदा पिक्चर्स वहाँ पर जो उपग्रह की तस्वीरें हैं वो दिखाते हुए रिपोर्ट दी है और कहा है कि इतना ज़्यादा एक ही कुछ स्पेसिफिक जगहों में कूड़ा जलाया जाता है, इस पर नियंत्रण क्यों नहीं रखा जा रहा। सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त की है कि वो आदेश दे इन राज्यों के प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड को। ये आदेश क्यों नहीं दिए जाते? क्यों gaziabad में कूड़ा जलाया जाना, टायर जलाया जाना रात के वक्त हो रहा है, क्यों ये सब हो रहा है? क्या इन लोगों के अपने फेफड़े नहीं है? क्या इनका परिवार नहीं है? क्या इनके दोस्त नहीं है? क्या इनको डर नहीं लगता? और एक सवाल हम यहाँ पर और उठाना चाहते हैं कि हर मुद्दे पर लेकर, चाहे वो किसानों का मुद्दा हो, चाहे वो सामाजिक भेदभाव का मुद्दा हो, चाहे वो कश्मीर का मुद्दा हो, विरोध प्रदर्शन करने वाले प्रदूषण के मुद्दे पर सार्वजनिक रूप से एक साथ मिलजुल कर क्यों नहीं प्रदर्शन कर रहे हैं, सड़कों पर क्यों नहीं उतर रहे हैं? हमें अभी तक समझ में नहीं आ रहा है कि जब 18 से 20 साल के लोगों, युवाओं को कैंसर हो रहा है, जिन्होंने कभी सिगरेट नहीं पी, ये घटनाएं अब सामने आने लगी हैं और ये फेफड़ों में आपके जमा होते जा रहा है इतना कार्बन, जिसमें कि बहुत खतरनाक जो है एलिमेंट्स मौजूद हैं, भारी तत्व तो मौजूद हैं, और दिवाली के पटाखों में कितने खतरनाक तत्व होते हैं किससे छुपा नहीं है। तो सरकार ये सब करने के बजाय हमें ग्रीन जो क्रैकर्स का झुंझुना थमा रही है। ऐसा क्यों है? हमें ऐसा आसमान दिल्ली में क्यों नहीं मिलता है? हमें ऐसी हवा क्यों नहीं मिलती? ऐसी न मिले, कम से कम इसकी आधी साफ मिले। आपको मालूम है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स की जो जो सुरक्षित सीमा भारत के अंदर है वो पचास है, विदेशों में तो और भी कम है, इसकी आधी है, कई यूरोपियन कंट्रीज में इसकी आधी है और कई दूसरे कंट्रीज में भी। तो वो क्यों नहीं हम हासिल कर पा रहे हैं? हमारे यहाँ पचास की जगह साढ़े चार सौ, पाँच सौ होने पर किसी को गुस्सा क्यों नहीं आ रहा है? ये एक बड़ा सवाल है। और इसके अलावा सवाल ये भी है कि हम तमाम तरीके की सुविधाएँ जो इस्तेमाल कर रहे हैं उनमें हम ये क्यों नहीं सोच रहे हैं कि हवा जो है वो चाहे हम अमीर हों चाहे गरीब हों, इस मामले में वो बड़ा इक्वलाइजर है, वो सबको बराबर तरीके से ख़त्म कर रहा है। तो क्या पाकिस्तान से आने वाले घुसपैठिए जितना बड़ा खतरा है उनसे निपटने के लिए हम जितनी तैयारी कर रहे हैं उतनी ही तैयारी हमें क्या इस समस्या से लड़ने के लिए नहीं करनी चाहिए? ये हम इसलिए भी आपको जंजुआर पर बता रहे हैं क्योंकि अगले तीन चार महीने बहुत कठिन होने वाले हैं। जाड़ों में आपको पता है जो वातावरण की मौसमी स्थितियां हैं उनको देखते हुए पोल्यूशन हमेशा हवा में टंगा रहता है, वो ऊपर हटता नहीं है। तो जैसे ऑड इवन वाली जो सिचुएशन जो उन्होंने अभी स्कीम शुरू की है, करने की घोषणा की है, जो शुरू हो रही है अगले हफ्ते से, उसके अलावा क्यों नहीं और ऐसे स्टेप उठाए जाएं जिससे कि पोल्यूशन काबू में रहे। तो ये तमाम सवाल हैं जो समझने के हैं। हमें सिर्फ ऐसे मुद्दों पर उत्तेजित होने के लिए आदत डालना बंद करना चाहिए। उन पर उत्तेजित होना अपनी जगह ठीक है, लेकिन हमें उन मुद्दों पर सीधे-सीधे बातचीत करना शुरू करना चाहिए जिन मुद्दे पर आप सरकार से अपना अधिकार मांगिए। अब देखिए, जहाँ पर 20 या 22 एयर क्वालिटी इंडेक्स होता है कई देशों में, वहाँ पर लोग मास्क लगा लेते हैं। यहाँ 70-80 तो नॉर्मल लिमिट है, 100 होना कोई बड़ी बात नहीं है, हम बड़ा खुश रहते हैं। 200 सामान्य स्थिति है और ज़्यादातर दिन जो है वो 300 भी क्रॉस कर जाता है और अभी 500 के आसपास है। तो ऐसा कब तक चलेगा? ऐसा कब तक होगा कि दिल्ली gaziabad में की ही हम बात करेंगे, हम देश के दूसरे हिस्सों में भी अगर आप चले जाएं, एयर क्वालिटी देखें तो बहुत ख़राब है। दुनिया के 20 सबसे प्रदूषित शहरों में हम बता चुके हैं कि 15 से ज़्यादा भारत में है। 10 लाख लोग मर रहे हैं हर साल। आपको इस बात को हम कई बार बता चुके हैं कि 10 लाख लोग हर साल एयर पोल्यूशन से होने वाली बीमारियों से मर रहे हैं। तो कब तक इस समस्या से हम लोग बचते रहेंगे, आंखें चुराते रहेंगे, कब तक हम दूसरी समस्याओं की बात करते रहेंगे? तो ये दोनों ही बातों के लिए, चाहे वहाँ मानवाधिकार का उल्लंघन कश्मीर में हो रहा हो, वहाँ भी सरकार जिम्मेदार है क्योंकि सरकार का फेलियर है, और यहाँ ये भी आपके मानवाधिकार का उल्लंघन है कि आपके बच्चे जो है नेबुलाइजर पे अगर आ गए हैं और अगर वो ऑक्सीजन उन्हें लेनी पड़ रही है, तो ये स्थितियों को सामान्य रूप से हम स्वीकार कैसे कर रहे हैं, इस पर तो आपको उत्तेजित होना चाहिए। तो इसी एक संदेश के साथ कह सकते हैं या विचार के साथ हम आपसे विदा लेते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि हम दिल्ली में जैसी स्थितियां हैं, gaziabad में जैसी स्थितियां हैं और देश के दूसरे महानगरों में जैसी स्थितियां हैं, वैसी स्थितियां न बने और भारत के शहर जो हैं वो ऐसी स्थितियों में आए जहाँ कम से कम इसका आधा तो सफाई हो, जैसा यहाँ पर स्थिति है, जहाँ आप सांस ले सकें। आपको यकीन नहीं होगा, मैं दिल्ली में थोड़ी देर में दौड़ता हूँ, हाफ जाता हूँ, यहाँ पर मैं कई कई किलोमीटर चल रहा हूँ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि हवा बिल्कुल साफ़ है। तो यहाँ चलने से मुझे कोई कष्ट नहीं हो रहा है, मेरे फेफड़ों में जितनी भी हवा जा रही है कुछ पॉल्यूशन लेके नहीं जा रही है। तो कम से कम इन चीज़ों की मांग आपको करनी चाहिए, क्योंकि आने वाले दिनों में हालात वरना ख़राब ही होते जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।